वो जब नाक से सांस लेते हैं तो हिंदुस्तान की तमाम जनता के पेट में हवा होती है, और जब वो उसी नाक से हवा निकालते हैं तो तमाम जनता के पेट पिचके होते हैं। योग गुरु उसे अनुलोम विलोम के नाम से जानते हैं, लेकिन हिंदुस्तान की जनता उन्हें बाबा रामदेव के नाम से पहचानती है। स्वामी जी प्रणाम।
प्रणाम प्रतीक भाई।
आपकी हंसी वैसे ही मोहक है, वैसे ही दिखते हैं जैसे 15-20 साल पहले दिखते थे, कहीं कोई भी परिवर्तन नहीं, चेंज नहीं। कैसे?
योग से हम निरोग तो रहते ही हैं, हमारे भीतर स्वास्थ्य तो आता ही है, सुंदरता आती है, सहजता आती है, एक रसता आती है, जीवन में एक लय तो आता ही है।
हाँ,
इसीलिए तो योग दुनिया की सबसे ऊंची विद्या है।
एक आउंस भी अगर हम पकड़ के देखें ना तो एक आउंस भी नहीं बढ़ा है आपका, वैसा ही दिखते हैं।
नहीं, जैसा पहले ही था वैसा ही है। मैं कहता हूँ हमारा शरीर बाहर से से सॉफ्ट होना चाहिए, देखो ये, और अंदर से पूरा स्ट्रांग होना चाहिए।
हाँ, हाँ, आहा,
और जब ऐसा होता है, इसीलिए तो हमारे शास्त्र में कहा मृदुनि कुसमादपि कठोराणि वज्रादपि, हमें फूल से भी ज़्यादा कोमल और वज्र से भी ज़्यादा हमें कठोर होना चाहिए।
आह।
हमारे इरादे फौलादी होने चाहिए, हमारे जीवन में पुरुषार्थ की पराकाष्ठा होनी चाहिए।
जब आप हंसते हैं तो मुझे लगता है हल्के होते हैं फूल जैसे। हंसने की राज क्या है, वैसे ही हंसते हैं आप, और ये बड़ी मोहक है ऐसी आपकी।
देखो भैया, हम तो ये जानते हैं कि जीवन में हास्य, प्रसन्नता, ये तो सबसे बड़ा उपहार है प्रकृति का, भगवान का हमारे लिए।
हाँ, हाँ।
और जो प्रसन्न रहता है वो रोग मुक्त और तनाव मुक्त रहता है। और हर व्यक्ति चाहता है रोग से, तनाव से, दुख से, अशांति से वो मुक्त रहे।
आप अब ये बताइए कि ये बाल भी कैसे काले हैं, एकदम बिल्कुल वैसे ही दिखते हैं जैसे पहले दिखते थे। इसका, इसका राज क्या? प्रोडक्ट है राज, कोई बनाया प्रोडक्ट?
नहीं, देखिए ऐसा है, हम बालों के लिए कोई कलर नहीं लगाते हैं।
हाँ। नहीं, हमें लग रहा है कोई कल बना दिया हो प्रोडक्ट आपने।
हम हम कहते हैं कि शीर्षासन और अनुलोम विलोम,
हाँ हाँ, यही।
तो अनुलोम विलोम तो ये
अच्छा अच्छा ये अच्छा,
शीर्षासन या सर्वांगासन, इसको किया जाए, पाँच मिनट नेल्स को ऐसे रगड़ लिया जाए और यदि हो सके तो आंवले का जूस पी लिया जाए तो सौ साल तक आपके भी बाल ऐसे ही रहेंगे।
हम्म, हाँ। अच्छा स्वामी जी ये बताइए, ये जो आप करते हैं इसमें तमाम तरह के चुटकुले भी बन गए हैं?
<laughs> देखो, इसको पीछे से रगड़ा जाता है, सामने से नहीं, पीछे से।
अच्छा पीछे से,
और इसमें भी अंगूठा नहीं रगड़ना, अंगुलियां उंगलियां रगड़ना।
हाँ,
वैसे पुरुष अंगूठा भी रगड़े तो दिक्कत नहीं है, एक माता आई मेरे पास करीब दस साल पहले, बोले बाबा जी मैंने सोचा कि स्वामी जी ने ये चार उंगलियां तो रगड़नी बता दी, अंगूठा भूल गए होंगे, तो उसने अंगूठा खुद रगड़ना शुरू किया, उसकी मूछ आ गई।
हम्म, हाँ। अच्छा, तो भाई ये भी हो सकता है।
नहीं, ये होता है।
तो बाबा जी जब ये सब अतीन्द्रिय है, जब अंदर की शक्ति सब कुछ है, तो फिर प्रोडक्ट की क्या जरूरत है? प्रोडक्ट क्यों बनाना पड़ा?
अच्छा, जहां देखो,
रिंकल फ्री क्रीम बाबा ने बनाई, क्यों बनाई, ये मुझे बताइए।
अच्छा देखो, पहली बात तो यह है कि हमारे ऋषि मुनियों ने युगों युगों से आयुर्वेद की औषधियाँ हमें दी, चाहे वो सोने की भस्म है, हीरे की भस्म है, अश्वगंधा का चूर्ण है, त्रिफला चूर्ण है या आंवले का चूर्ण है।
<laughs> हम्म।
हमने ऋषियों मुनियों द्वारा बताई हुई सारी आयुर्वेदिक औषधियाँ बनाई और आयुर्वेद जो मृतप्राय हो गया था उसको हमने पुनर्जीवन दिया। और इतना ही नहीं, जो झोंपड़ियों में दम तोड़ रहा था आयुर्वेद, आयुर्वेद का मतलब होता था टूटी सी झोंपड़ी, मोटा सा चश्मा वाला वैद्य जिसके सारे केश जो है वो पलित हो चुके हैं, माने श्वेत हो चुके हैं, और जिसकी कमर झुकी हुई है। हमने वहाँ से आयुर्वेद को निकाल करके आज चाहे महलों में रहते हों या खपरेलों में रहते हों, सब लोगों के
तो बाबा की सबसे बड़ी then है कि ग्लैमर ग्लेज जो है वो जोड़ देते हैं। तो योगा में भी आपने यही जोड़ा।
तो भोग के प्रति ग्लैमर हो रहा था पूरी दुनिया में, तो हमने योग के प्रति, आयुर्वेद के प्रति, स्वदेशी के प्रति, भारतीय संस्कृति के प्रति, सदाचार के प्रति यदि ग्लैमर पैदा किया है तो ये तो हमारी खूबी है, ये तो हमारी विशेषता है।
तो बाबा ये बताइए, आप मार्केटिंग गुरु ज्यादा बड़े हैं या योग गुरु ज्यादा बड़े हैं?
देखिए, मेरा कर्म है, मेरा धर्म है योग और कर्म योग, यही मेरा कर्म है, यही मेरा धर्म है, यही मेरा जीवन है, और यही, यही जीवन का मकसद है कि हम योग करें और योग से जो हमें सामर्थ्य प्राप्त होता है उससे कर्म योग करें, अर्थात साधना और सेवा।
अच्छा, आप
इस समष्टि के कितने उपकार हैं हम पर, तो हमारे पास जो सामर्थ्य है उसको हम सेवा में लगाएं। हमने प्रोडक्ट बेचने के लिए नहीं बनाए, लोगों को बचाने के लिए बनाए, हमने व्यापार के लिए नहीं, उपकार के लिए बनाए। World class quality, low price and जो भी प्रॉफिट होता है उसे हंड्रेड परसेंट चैरिटी करना, वो कर्मयोगी होता ही है।
तो ये बताइए, ये बताइए, आपसे पहले धीरेन्द्र ब्रह्मचारी, स्वर्गीय अयंगर जी, मुंगेर का स्कूल ऑफ योगा, तमाम लोग हैं, लेकिन वो इतने घर घर तक क्यों नहीं पहुंचे? बाबा रामदेव कैसे पहुंचे? मार्केटिंग।
अच्छा देखो, घर घर तक मैं पहुंचा तो किसी जो है एक्टर एक्ट्रेस को, किसी सुपरस्टार को, किसी क्रिकेटर को मैंने अपना ब्रांड एम्बेसडर तो नहीं बनाया।
हाँ हाँ, नहीं नहीं नहीं, आप तो खुद ही ब्रांड एम्बेसडर हैं।
तो मैंने किसी राजनीतिक पार्टी से कोई सहारा तो नहीं लिया। मैं किसी राजनीतिक दल के, किसी कॉरपोरेट हाउस के दासता पर, उसकी जो है भीख पर, उसकी दया पर जिंदा नहीं हूँ।
आप 20 साल पहले सफर शुरू करते हैं और आज आपके योग मैट में जो कि छः बाई साढ़े तीन या चार फीट का है, उस पर 200 लोग करेंगे, 200 देश दुनिया के वहां पर करेंगे।
दोस्तों दुनिया
तो ये सोचा था आपने ऐसा होगा?
देखिए, जब मैंने यात्रा शुरू की थी तब मेरे पास में दो आदमी आते थे, उसके बाद चार हुए, ये दो साल ये क्रम चला और फिर मैंने गुजरात में सबसे पहले अपना शिविर लगाया सूरत में, और फिर सूरत बदल दी।
गुजरात मतलब आपके लिए भी बहुत लकी रहा।
देखिए, ये तो ये तो भारत भूमि ही बहुत पुण्य भूमि है, और इसमें चाहे वो गुजरात के महर्षि दयानंद सरस्वती हों या महात्मा गांधी हों या पटेल हों या आज के युग के मोदी हों, माने वो धरती पुण्यशाली है। यूँ तो ये भारत भूमि जहाँ पर भगवान राम, कृष्ण, गौतम, कणाद, जैमिनी, पाणिनि, पतंजलि और कितने ऋषि महर्षि सृष्टि के आदिकाल से हुए, ये धरती बहुत पुण्यशाली है। और उस धरती पर मनुष्य बनकर के आना, इससे बड़ा तो कोई सौभाग्य नहीं हो सकता। मैं तो एक अनपढ़ माँ बाप के घर में पैदा हुआ हूँ प्रतीक भाई, और सरकारी स्कूल में पढ़ा हूँ।
हाँ,
दो रुपए की फीस दी थी छठी क्लास में, उससे पहले तो मुफ्त में।
नहीं नहीं, आपके कंट्रीब्यूशन को तो कोई झुटला ही नहीं सकता।
और आज भी जो कर रहा हूँ, चाहे वो योग को लेकर कर रहा हूँ, चाहे आयुर्वेद को लेकर के कर रहा हूँ या स्वदेशी को लेकर के कर रहा हूँ, महात्मा गांधी की स्वदेशी की खादी बैसाखियों के सहारे चल रही है, जो सरकार की सब्सिडी की बैसाखी होती है। हमने बैसाखी की सब्सिडी के सहारे स्वदेशी को नहीं खड़ा किया, हमने स्वावलंबन के साथ स्वदेशी को खड़ा किया और विदेशी कंपनियों को हर जगह टक्कर दी। उन्होंने
तो मैं मैगी पे देने वाले हैं? <laughs> मैगी पे
देखिए, मैगी में जो एमएसजी है और जो लेड है, इससे तो मुक्ति मिलनी चाहिए। और
आप लाएँगे अपना प्रोडक्ट?
देखिए, अभी तक तो दुष्प्रचार हो रहा है, एक वायरल की तरह फैल गया एक वीडियो हमारा जो जो है कोलेस्ट्रॉल, ट्रांसफैट और मैदा से रहित हम बिस्किट बनाते हैं कई तरह के, उसमें मल्टीग्रेन भी बनाते हैं और जो आज की चॉइस है उसके अनुसार भी बनाते हैं, लेकिन वो इतने प्रसिद्ध है तो उसमें एक था मैरी बिस्किट। अब उसके ऊपर लिख दिया लोगों ने मैगी, मैगी तो नेस्ले का ब्रांड है, वो हम कैसे रख सकते हैं। दूसरी बात, उसके ऊपर फिर लिख दिया, बोले शीशे रहित, फिर बोले तो बाबा जी ने जो है कुछ साइड किया है कि मैगी के बारे, अरे भाई बाबा जी ने क्या किया है, सारी सरकारें, लैब और पूरी दुनिया में बैन हो रहा है मैगी।
नहीं नहीं, आपके आपके तो तमाम प्रशंसक उस दुनिया में भी हैं बॉलीवुड वाले में, और आपके ना जाने कितने प्रशंसकों ने क्या क्या कहा बॉलीवुड वालों ने।
<laughs> देखो, अब बात यह है कि जो देखो कुछ स्टार्स है ना, वो पैसे के लिए और आ, आ, किसी भी प्रोडक्ट के ब्रांड एम्बेसडर हो जाते हैं।
हाँ।
मैंने बहुत लोगों से कहा, इसमें अमित जी को भी मैंने कहा, जब मैं इनसे पहली बार मुंबई में मिला था, आज से करीब दस बारह साल पहले की घटना है, और मैंने उनसे बोला था कि आप पेप्सी और कोका कोला की तो ऐड मत करना। हम ऐड करने से पहले, पैसा कमाने से पहले, पैसा कोई बुरी चीज़ नहीं है, लेकिन पैसा कमाने से पहले ये सोचे कि क्या जो हम कमाई कर रहे हैं उससे में देश की भलाई है, इससे देश के बच्चों का भविष्य कैसा होगा।
कहते हैं कि आहार जो होता है साठ परसेंट काम करता है और जो अभ्यास है वो चालीस परसेंट, ये सही है?
देखिए, आहार की तो बहुत बड़ी भूमिका ही है, आ, लेकिन बाकी जो हमारे जीवन में आहार के साथ जो अभ्यास हैं, योगाभ्यास, हमारी आदतें, हमारा स्वभाव, हमारी सोच है, मैं तो यदि दूसरी तरह से कहूँ तो हमारी सोच सब कुछ करती है। तो हम चाहते हैं कि योग से लोगों के विचार बदलें, फिर लोगों के आहार बदले, वाणी बदले, व्यवहार बदले, जीवन बदले। और योग तो है ही जीवन बदलने वाली विद्या, और इसीलिए आज पूरी दुनिया ने इसको स्वीकार किया। हमने माना कि इसको घर घर पहुंचाने के लिए एक पुरुषार्थ किया, भगवान ने उसके लिए निमित्त बनाया, लेकिन दुनिया के 177 देशों का समर्थन लेकर के यूएन के माध्यम से आदरणीय मोदी जी ने जो अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 21 June को घोषित कराया, ये अपने आप में एक बहुत बड़ी विजय है भारतीय संस्कृति की।
स्वामी जी इस बात से प्रसन्न है, बा, बाबा जी इस बात से प्रसन्न है कि उन्होंने किया, या या अच्छी बात है?
नहीं, अच्छी बात है। देखिए, राजनीतिक तौर पर ये काम एक देश का राष्ट्राध्यक्ष ही कर सकता है।
हम्म।
इसको कोई भी मुझ जैसा या मुझसे भी कोई बड़ा हो, कोई आध्यात्मिक गुरु, yoga guru, वो इस काम को नहीं कर सकता, क्योंकि यूएन के अंदर समर्थन जुटाने का काम ये पॉलिटिकल एक्सरसाइज है और इसमें जो राष्ट्र के महानायक हैं मोदी जी, उनकी बहुत बड़ी भूमिका है।
वो कहते हैं कि वो एक प्रोग्राम देते हैं और प्रोग्राम के साथ फिर वो सबको जोड़ देते हैं। पहले एक उन्होंने एक स्वच्छता का एक प्रोग्राम दिया, सारे लोगों को जोड़ दिया, उसके बाद वो एक प्रोग्राम योग का लेके आए हैं। तो ये ये तो अच्छी बात है, लेकिन कहीं इसके पीछे असली ये भी लोग कहते हैं कि कहीं वो जो असली मकसद है, जो उन्होंने वायदे किए थे, उसको वो भूल जाते हैं।
नहीं देखिए, यदि स्वच्छता का अभियान चलता है तो उससे आखिर देश को कोई हानि तो होती नहीं, लाभ है ना।
बिल्कुल,
यदि योग का कार्य चलता है तो योग करने वाले तो ऐसे भी विवेकशील होंगे, जागरूक होंगे, पुरुषार्थी होंगे।
लेकिन वो कहते हैं कि वो जो उन्होंने वायदे किए थे, जिसको जिसमें आप बिल्कुल चाणक्य की तरह निकले थे।
देखिए, वादा जहां तक, देखिए, वादा जो काले धन का है, वादा जो भ्रष्टाचार मुक्त भारत का है, और वादा जो इस देश को समृद्ध बनाने का है, बेरोजगारी मिटाने का है, महंगाई गरीबी मिटाने का है, इस देश को विश्व की आर्थिक महाशक्ति बनाने का है, जो मेक इन इंडिया का सपना है, मैन्युफैक्चरिंग का जो सपना है, ये सारे काम तो उनको करने हैं ही और करने पड़ेंगे ही और वो करेंगे ही। लेकिन
वक्त एक छोटे से ब्रेक का, स्वामी जी मेरे लिए ब्रेक लेंगे आज आप? थोड़ा सा ब्रेक ले लीजिए मेरे लिए।
योग और कर्मयोग की बात तो कर रहे हैं, अभी 21 June को पूरा देश और दुनिया क्या करेगी, उसके लिए क्या प्रोटोकॉल है और इसकी क्या प्रैक्टिस करेगी, ये भी हम बताएंगे।
हैं। ब्रेक पे जाने से पहले हमने वादा किया था कि हम जब लौटेंगे तो स्वामी रामदेव जी हमको कुछ और नई बात बताएंगे और खासतौर से योग को लेकर, और जो अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जा रहा है उस पर तमाम खुलासे करेंगे। सबसे बड़ा खुलासा क्या है?
सबसे बड़ा खुलासा तो यह है कि 21 June के जो दिल्ली के राजपथ से लेकर के देश और पूरी दुनिया में योग होगा, उसमें सूर्य नमस्कार नहीं होगा। सूर्य नमस्कार दरअसल सूर्य जैसी ऊर्जा हमारे भीतर आए, इसके लिए एक प्रकार की एक्सरसाइज है
मतलब घबरा गए इसलिए छोड़ दिया स्वामी जी,
और उसमें सूर्य की पूजा से कोई मतलब नहीं है, उसका किसी तंत्र मंत्र यंत्र से कोई मतलब नहीं है।
तो छोड़ा क्यों फिर, हटाया फिर छोड़ा क्यों?
लोगों ने बेवजह उसमें कंट्रोवर्सी करते उससे पहले हटा दिया, ऐसा नहीं कि कंट्रोवर्सी करने के बाद हटाए। ये कोई एक जो है हमारे मुल्ला जी हैं कोई यहाँ आंध्र प्रदेश के, वो अपने आप को आजकल मुसलमानों का रहनुमा कहने पर तुले हुए खुद ही अपने आप को करें कि जैसे वही खुदा होकर के आए मुसलमानों के लिए। अरे इस देश के हिंदू हो, मुसलमान हो, सिख हो, ईसाई हो, मैं कहता हूं आज हमारे मजहब अलग हो सकते हैं लेकिन हमारे पूर्वज अलग नहीं हो सकते, हमारा खून एक है।
तो वो ये कह रहे हैं कि अगर थोड़ा सा ओम को लेकर उन्हें है कि अगर ओम ना बोला जाए तो इस पर बात है।
देखिए, यदि कोई कहे कि ओम, अब मैं शब्दों के ऊपर आता हूँ। देखिए हमारे यहाँ पर जो योग रिसर्च डिपार्टमेंट है उसके जो चीफ हैं वो डॉक्टर सरले टेलिस, वो ईसाई हैं। ईसाई हो, मुसलमान हो, किसी भी मजहब के हो, हमें विज्ञान को तो मानना चाहिए ना। वन टू थ्री इस तरह के शब्द बोले गए और भी कई तरह की ध्वनियां की गई और लोगों से ओम बुलवाया गया, ओम, और उसका प्रभाव का मूल्यांकन किया गया साइंटिफिकली। तो पाया गया इससे पेन्स कम होते हैं, इससे ब्लड प्रेशर नॉर्मल होता है, न्यूरो सिस्टम अच्छा होता है, इससे हार्ट की प्रॉब्लम दूर होती है, इसमें सकारात्मक परिवर्तन है। तो, तो ओम एक डिवाइन साउंड है, इसमें कोई मजहब का लेना देना नहीं है।
बिल्कुल सच है, बिल्कुल सच है, बिल्कुल बिल्कुल सच है। और ये पतंजलि ने जब लिखा तो उसमें कहीं है भी नहीं। मैं धर्म की बात भी मान लेता हूं, वहां से अष्टाध्यायी से लेकर पतंजलि तक सब सब सारी चीजें मान लेता हूं। लेकिन अगर थोड़ा सा कंप्रोमाइज करना होता, ये लोग कहते हैं कि थोड़ा सा कंप्रोमाइज, अगर उसमें अल्लाह कह लें, वो अगर मान लीजिए वो कह लें, तो उसमें थोड़ा सा, हाँ।
तो कहे ना, तो इसमें आपत्ति नहीं है। मैंने तो खुद देवबंद में जाकर के सब हमारे मुसलमान भाइयों से भी कहा, मैंने कहा भैया देखो आप सांस लो और छोड़ो, देखो आप मुसलमान से हिंदू तो नहीं हो गए, मजहब तो नहीं बदल गया आपका।
हाँ,
मैंने मौलाना मौलवी और जो बड़े बड़े रहनुमा हमारे मुसलमानों के, उनसे मैंने कहा देखो भाई मेरे साथ में करके देखो, और यदि किसी का मजहब बदल जाए तो मैं आज इसे योग करना छोड़ दूंगा।
तो
सबने किया और बोले बाबा जी इससे तो बड़ा फ्रेशनेस महसूस हो रही है। तो मैंने कहा अच्छी सेहत, अच्छी तंदुरुस्ती, stress free life, disease free life, drug and violence free life यदि योग से मिलती है तो आखिर योग का विरोध क्यों?
तो इस समय विवाद
आप मुसलमान भाई जब हमारे नमाज पढ़ते हैं, जब वो ऐसे बैठ करके नमाज पढ़ते हैं तो आसन हुआ कि नहीं हुआ?
तो वज्रासन, तो वज्रासन हो शशांक जी जी,
ये वज्रासन हो गया। और जब आगे झुकते हैं तो शशकासन हो गया, मंडूकासन हो गया। तो जब वो पीछे झुकते हैं तो ये वो भी उष्ट्रासन हो गया, अर्ध चंद्रासन हो गया, अर्ध उष्ट्रासन हो गया। तो नमाज पढ़ते हैं उसमें आसन है,
तो वो ये कहते हैं कि वो है, लेकिन वो ये कहते हैं कि भाई नमाज कर लेते हैं तो हमारा हो जाता उसी।
तो अच्छी बात है ना, नमाज भी पढ़ें, योग भी करें, एक्सरसाइज करते हैं कि नहीं करते मुसलमान? तो योग एक साइंटिफिक एक्सरसाइज है। अभी आप देखना प्रतीक भाई, सब साथ में जुड़ेंगे और पूरी दुनिया योग करेगी। ये 21 जून तो एक प्रतीकात्मक है, पूरी दुनिया योग करेगी और योग से पूरी दुनिया को लाभ होंगे। आज चारों तरफ जो है वायलेंस है, आज चारों तरफ करप्शन है, आज चारों तरफ जो है लोग करेक्टरलेस हो रहे हैं, कहीं पर रेप हो रहा है, कहीं पर और तमाम तरह की जो है गड़बड़ें हो रही। आखिर समाधान क्या है, सॉल्यूशन क्या है?
क्या है?
तो योग एक बहुत बड़ा समाधान है जिससे हम violence free, disease free, drug free, stress free, corruption free world बना सकते हैं।
ये बात सच है कि क्या काया तो जहाँ तक एक छोटी सी बात है, लेकिन वो लोग कहते हैं कि आजकल योगा से जीरो फिगर की बात होती है, काया योगा से कहते हैं कि छरेरी काया पानी है, इसलिए योगा का इस्तेमाल,
ये, ये भी एक योग का लाभ है। योग माने हमारे भौतिक धरातल से लेकर के, मैं योग के प्रत्येक पहलू को, योग के डिफरेंट एस्पेक्ट्स है देखिए, हाँ वो उसमें भी ठीक है ना।
ये व्यापार से जुड़ा हुआ हिस्सा है योग का,
मान लीजिए अब किसी को पतला शरीर चाहिए, मान लीजिए कम, पतली कमर चाहिए, हमारी भी पतली कमर है, देख लीजिए, हाँ?
बहुत कतली है। हम्म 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 कितनी है वैसे?
इतनी सी है, ऐसे भी पकड़ेंगे तो ऐसे हाथ में आ जाएगी, माप लेना। <laughs> तो मैं एक बात ही कहता हूँ कि योग से लोगों की काया अच्छी होती है, लोगों का मन अच्छा होता है, लोगों की भावनाएं विचार अच्छे होते हैं, और जब शरीर, इंद्रियां, मन, विचार, भावनाएं अच्छे होंगे तो उनके चरित्र भी अच्छे होंगे। तो योग में बुराई नाम की तो कोई चीज़ है ही नहीं, सिवा छोड़ अच्छा ही के। इसलिए मैं कहता हूँ कि योग के ऊपर गंभीरता से सब लोगों को सोचना चाहिए और योग हमारी जीवन पद्धति बने तो हम लाइफस्टाइल डिजीज से बच सकते हैं, यदि योग हमारी लाइफस्टाइल बन जाए।
तो रामदेव जी अपने योग के पथ पर बिल्कुल अग्रसर हैं और उन्होंने अपने जो ध्येय वाक्य है, सूत्र वाक्य है, बोल दिया है और कहा कि राष्ट्र उसी के तहत आगे बढ़ सकता है। बने रहिए, देखते रहिए ibn7।